हेलो माई यूट्यूब फैमली वेलकम टू दी चारूस केक पे होप आप सब अच्छे होंगे तो आज मैं पार्ट फोर डिजाइनिंग वीडियो लेके आई हूँ आप सब के लिए चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मत भूट लिएगा वीडियो इसको प्लीज प् करके बनाया गया है बीच की जो खाली एमटी स्पेस को फिल करने के लिए स्टार से स्टार शेप से ही स्टार बनाये गये है चॉकलेट्स के टॉपर लगाये गये है एक सिंपर बोदे टॉपर गोल्डन बॉल से इस डिजाइन का लुग कम्प्लीट किया गया है नीचे की त तरफ सिंपल बॉडर ऊपर रोसेट और गोल्डन बॉल से सेंटर रोसेट का कम्प्लीट किया गया है सेंटर की जो स्पेस है खाली ना लगे इसके लिए कुछ स्प्रिंकल्स एक टॉपर एंड बर्दिवर का नाम इस तरीके से हमारे सिकेंड डेजाइन का लोग कम्प्लीट किया गया है हमारा थर्ड डेजाइन एक सिंपल हार्ट केक शेप है और बॉडर पे रोसेट रोसेट के बीच में थोड़ा स्पेस रखा गया है जिसको हमने मोदक नोसल और स्टार से कम्प्लीट किया है रोसेट के सेंटर में silver balls place किये गये और modak nozzle और star पे भी नीचे का border भी double shade से ही complete किया गया white and pink color और modak and star border type के नीचे का border complete किया गया हमारा fourth design है simple round cake, pink color, pink रोसेट, red cherries and white chocolate pink, red and white and center में brown color chocolate तो ये combination तो हमेशा ही hate है simple design है या आप simple किसी के विलिए भी बना सकते हो प्लस ये simple design simple ना लगके bakery style लगने वाला हमारा next design जो है एक simple round cake है एक side का border पूरा complete किया गया है unicorn tails के हिसाब से इसको braid भी बोलते है braid design, tail design कुछ भी बोलते है लोग, अलग-अलग नाम प्रोसेट से complete करके center में silver balls place किया गया नीचे border एक तरफ का एकदम empty रखा गया है no sprinkles, कुछ नहीं डालके एकदम plain रखा गया है next design है neutral gel से पहले final finishing के बाद cover किया गया है dripping effect दिया गया है उपर की तरफ space दे दे के rosette बनाएं ताकि हमारा neutral gel का dripping effect और neutral gel भी दिखें फिर sprinkles से complete करके center में simple birthday topper और बदेगल का नाम है एकदम simple making design है नीचे एक simple star order दिया गया है हमारा जो next design है वो एक simple round cake है इस type के cakes में finishing इतनी नहीं दिया है तो चलता है क्योंकि ये पूरा design हमारे cake को cover करने वारा है rosette pink यूज करके and rosette white color यूज cream यूज करके उपर cherry topper center में choco chips बदे टॉपर और design को complete किया गया है water की इस type के cakes में ज़रुवत नहीं होती क्योंकि पूरे ही rosette से ही ये design cover हो जाता है हमारा जो next cake design है simple hard shape cake है same braided design या जो tail design बोलते हो है एक तरफ के cake को इदर हम rosette से cover करते है और दूसरा आप एक्तम plain रखते है rosette के पीछ में अगर कुछ space आ जाए तो either star, mode, जो nozzle से आपको उसको fill करना है fill कर दे gap दिखना नहीं चाहिए white and pink combination यूज किया गया है light shade of the pink जिससे वो pitch color जैसा दिख रहा है एक तरफ गनाश से simple line बना के toppers लगा है cover करते design से एक तरफ plain चाहिए तो plain चोड़ दे या फिर sprinkles डाल दे बदे टॉपर डाल दे या नाम लिख ले यही एक latest trend चल रहा है इसी को थोड़ा turn and twist करके cakes के designs बदले जा रहे बाकि almost same यही braided design चल रहा है next design नीचे dripping effect है neutral gel यूज किया गया एक तरफ process का border है और stars nozzle से 3-4 stars का cluster बनाया गया है नाम birthday topper and that's it your design is done आपका design एक दम complete है simple elegant bakery style next design एक valentine's day special design है heart shape है half side neutral gel से dripping effect दिया गया है and another half side simple है valentine's day लिखके कुछ fondant top cuttings लगा गया है heart shape के और नीचे border दिया गया है plain surface पे border dripping effect पे border नहीं दिया गया यह एक और next design जो है वो अपनी मदर के लिए center में eye लिखवा के बड़े star nozzet and छुटे छुटे star nozzle से design को complete किया गया है next design बास्केट डिजाइन है white and pink combination में leaf draw किया गया है basket designs जादा तर यह ता तो special orders रहते या फिर जब बिग्निंग में आपका इतना designing clear नहीं आ रहा है तो आप इस ताइप के designs बना के अपने cake को दे सकते हैं ताकि finishing ना भी होने पे और मुस्स सारा cover हो जाता है heart shape rosette design यह इस टाइप के design इधर या तो customer specially जब कस्टमाइज करवा दे या आप ऐसे design तब यह बना सकते हैं जब आप beginning में हैं और finishing में दिक्कत हो रही है तो इसमें इतने finishing की जरुवत नहीं दिक्कत होती next simple plain pink color का cake मतलब plain surface का cake है और rosette की design pearl border से snowy effect दिया गया है एकदम snowy effect नजर आता है pink and silver के combination में है हमारा जो next design है यह same unicorn tail design एक तरफ एकदम plain कोई sprinkles नहीं कुछ नहीं सिफ नाम simple topper और एकदम elegant look इस टाइप के भी cake design आप beginning में बना सकते है पैट-पैट finishing हो बोलते है इसको इतना finishing का इसमें पता नहीं चलता effect भी आ जाता है नाम और पता भी नहीं चलता border simple ball उपर भी simple पर जिग-जाग वाली water और आई लिखके टॉपर के साथ cake की design को complete गया हार्ट शेप प्रोसेट simple center में एक पर्दे टॉपर couple का नाम and design is complete आप अपनी designing complete करके finish हो चुके हो इसके साथ so guys hope आप सबको यह designs पसंद आये होंगे पसंद आये तो चैनल को like share and subscribe करना मत भूलिएगा वीडियो को पूरा देखिएगा बिना skip किये ताकि एक भी design आपका मिस नहीं हो thank you झाल